खैर यहाँ पे मैं हील बैटल के लिए तैयार हो जाता हूँ क्योंकि यार कैंपिंग लेवल देख रहे हो आप, मतलब बंदे कैंप करके बैठे हैं, कोई बंदा अपनी मोली से ठिल्ला है, कोई बंदा जोन से ठिल्ला है। तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back, back the welcome और स्वागत है आपका एक बिरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े pubg तो mobile gameplay वीडियो में। और यार इसमें आपको देखने को मिलेगा कैंपिंग, ठीक है, अलग लेवल की कैंपिंग। और यार बंदे बाइक को पानी में भगा रहे होते। खैर बहुत सारे गलत सीन होंगे। फिलहाल अपन लोग मिलिट्री एरिया रखे हैं और यहाँ पे अपने साथ दो बंदे और कूदे थे और कूदते ही वो लोग भगना चालू कर देते हैं।
कहाँ भाग रहे?
और यहाँ पे जहां तक मुझे लगता है यार मैं दोनों बंदों को रास्ते पे ही पकड़ लेता है ना, लेकिन सीन क्या होते हैं, तुम्हारे भाई को एक डबल बैरल मिली होती है और एक एस बारह के, और यार इतने दूर बंदे ठिलाना भगते हुए यार, वो भी शॉटगन से, हमसे तो ना हो पाएगा। खैर मेरे, मैं लूटने के लिए रुकता नहीं, मैं बोलता हूँ जो है उसी से जुगाड़ लगाएंगे और एस बारह के लेके मैं यहाँ पे रस कर देता हूँ।
दे दिया मैंने। वाह, पीछे से कहाँ से आ गया?
अबे तुम लोग उस साइड हो लॉल।
और यहाँ पे आने से पहले अच्छी बात है कि मुझे लेवल दो की वेस्ट मिल गई है ना, नहीं तो यार हेलमेट भी नहीं होता, वेस्ट भी नहीं होती, ऑटोमेटिक गोली भी नहीं होती, तो यार गलत सीन हो जाता है, मेरी कब पेटी बनती पता भी नहीं चलता किसी को। खैर ये दो बंदे भग के इधर आते हैं, बढ़िया गन लेके हमें पेलने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे तैसे जुगाड़ भिड़ा के इन्हें ठिलाई देता हूं मैं। खैर इनके बाकी टीममेट किधर होते हैं ये इनको ही पता होगा, अपने को कद्दू कोई आइडिया नहीं है। तो मैं क्या बोलता हूँ, पीछे गोली गोली चल रही होती है, ढंग से लूट लेता हूँ मैं यहाँ पे, है ना, कम से कम एक ऑटो गन लेके जाऊँ पीछे की तरफ। और यहाँ पे मुझे सकारल और बैरल बुरल मिल जाती है। तो करना क्या है यार, हेलमेट अभी भी नहीं मिला है, लेकिन ढीठता बहुत है अपने में, तो बगैर हेलमेट रस करेंगे।
वो पे
और कोई बंदा कहीं से ऊजी पटका रहा होता है, अब मुझे कद्दू भी नहीं दिख रहा है वो, ठीक है, या तो भाई सांप बने होंगे या तो भाई कहीं पीछे से चला रहे थे, पर अब वो बंदा उठ चुका है अगर सांप बना होगा तो, और खड़े होकर रस करने की कोशिश कर रहे हैं भाई हम पे।
पीछे भागा तुम्हारे साथ।
लॉल।
अब यार इस बंदे का अगर कोई कपड़ा देख के रस करेगा ना, कोई भी बोलेगा अरे यार ये तो नया बंदा है, इसे हलवे की तरह पेलेंगे, लेकिन हमारे भाई अंदर घुस के ड्रॉप शॉट पेल रहे हैं, वो भी अलग लेवल का। खैर हम तीन थे यहाँ पे, तो पकड़ के बिल्कुल पेटी बना दी भाई, मौका भी नहीं दिया नॉक होने का, सीधा ही पेटी बन गई उसके लिए तो। खैर जो भी हो, इसका एक टीममेट पीछे होता है और उसे मैं पीछे की तरफ भगते हुए देख लेता हूँ, है ना। अब कोई बंदा कवर छोड़ के पीछे भगेगा झाड़ियों की तरफ तो वो क्या बनेगा? हाँ सही समझे, वो सांप बन चुका है, तो यहाँ पे सांप का चक्कर मौत से टक्कर होने वाला है। और अभी तक हेलमेट नहीं है हम पे, मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन अभी तक नहीं है हेलमेट। खैर इतने में ही यहाँ पे पता चलता है कि बंदा इसी दीवार के पीछे लेटा पड़ा होता है और हमारे भाई यहाँ पे मस्त सौ आरपी के कपड़े पहन के लेट चुके होते हैं। और यार देखो, अगर ये बंदा वहाँ घर के अंदर रह के लड़ता ना तो शायद कुछ कर पाता, लेकिन हमारे भाई धैड़ पैड़ यहाँ आए और लेट गए। अब देखो सांप का चक्कर मिलिट्री रैली में स्टार्टिंग से ही चालू हो जाता है, ठीक है। गेम चालू हुए हुए दस सेकंड नहीं होगा, बंदे सांप बन जाते। तो हाँ, मिलिट्री रैली जाते हो तो भैया सांप का चक्कर मौत से टक्कर के लिए बिल्कुल रेडी तैयार रहना बिल्कुल ही। खैर इस बंदे को मैं पेलता हूँ और हाँ अभी भी मेरे पे हेलमेट नहीं होता, उसके बावजूद भी मैं वहां से गाड़ी उठाता हूँ, चलता हूँ आगे की तरफ और कहीं पे जाके एक सस्ता हेलमेट उठाता हूँ। खैर इसके बाद यहाँ मैं आगे जा रहा हूँ, देखो कहाँ से कहाँ आना पड़ गया। रोचौक की पहाड़ी पे गया, कद्दू कोई नहीं दिखा मुझे, तो मैं बोलता हूँ ठीक है यार, प्लेन मेरे ख्याल से जोर्ज की तरफ भी जा रहा था तो क्यों ना यहाँ पे देख लेते हैं, क्या पता यहाँ पे किलकुल मिल जाए। तो मैं गाड़ी से जा ही रहा होता हूँ, मेरे टीममेट लोग चिल्लाते हैं भैया लैग जहर हो रहा है, और उतने में ही एक गाड़ी भगते हुए आ रही होती है हमारी तरफ।
भाई ये कहाँ जा रहा है?
पानी में कूद गया।
What the fuck? हो रहा।
इसीलिए मैं कहता हूं यार सस्ते गत्ते फूक के गेम नहीं खेलना चाहिए, ठीक है। बंदा इतनी जान से भगा रहा था कि वो उसे लगा कि यार पानी के पार कर देगा गाड़ी को, लेकिन देखो गाड़ी डूब गई, साथ ही साथ भाई की पेटी भी।
वाओ। भाई साहब वो रहा लेटा।
लेटा हुआ।
अबे पीछे से ना आ जाइए। वो रहा ऊपर।
Enemies ahead!
Bot है ला।
और यहाँ पे ऐसे ही फटी पड़ी है और उसके ऊपर से तांबे पे सुहागा करने यार बॉट आ रहे हैं ताकि हमारी और फट जाए। अब देखो ये जो बाइक वाले धूम 69 की शूटिंग यहाँ पानी में कर रहे थे, उनका एक बंदा ठिला चुका हूं मैं, लेकिन एक अभी भी बाकी है। और यार कुछ भी बोलो वो बंदा कद्दू भी नहीं दिखा, ठीक है। वो मेरे ख्याल से पूरी सांस रोक के पानी के नीचे तैरते हुए कहीं और भग चुका है। तो इतने में मैं क्या करता हूं, पीछे वाले पे ध्यान देने लगता हूं,
तो प्लेयर चलाई उन्होंने।
लेकिन पीछे वाला बंदा भी मेरे ख्याल से उस पेड़ के कवर पे बैठा पड़ा होता है, है ना। और यहाँ पे मैं अभी भी ये सोच रहा हूँ कि यार ऊपर जरूर आएगा ये पानी वाला बंदा, कभी तो ऊपर आएगा, लेकिन सच्चाई ये होती है यार वो बंदा ऊपर आ चुका है और वो हम पे स्कोप भी खोल चुका है।
इधर ही कहीं से मारा उसने।
है तो आइलैंड में पर पता नहीं कहाँ है।
और आ।
और यार मानो या ना मानो, इस बंदे ने ना जो ये सप्रेस मिनी चौदह पटका रहा है, इसने मेहनत बहुत की थी। ठीक है, बिल्कुल तैरता गया सांस रोक के, भाई जज्बा चाहिए होता है यार सांस रोकने के लिए। तो बंदे ने सांस रोकी, वो जमीन के टुकड़े में गया और वहां से मिनी चौदह पटका रहा था।
मेरे सामने ही है।
नेड कर
अबे नेड कर रहा है ये। दो बंदे हैं।
नेड है नेड है।
अबे बुश के पीछे ही है।
अब यहाँ पे हमारे भाई की फटी पड़ी होती है। ठीक है, ये दो बंदे न जाने कहां से अपने बिल्कुल पास आ जाते हैं। तो हमारे भाई बोलते हैं अरे भैया जल्दी आओ, हेलमेट है नहीं, क्योंकि शायद मैंने अपने टीममेट का हेलमेट हथियार लिया था जहां तक मुझे याद आ रहा है। लेकिन हाँ ऐसी कुछ सीन हुआ था। तो भाई बोलते हैं भैया जल्दी आओ, गलत सीन हो जाएंगे। मैं बोलता हूँ अरे टेंशन मत तो अपनी फुल हेल्थ है, मैं मजाक में पेटी बनाऊंगा। मैं आगे जाता हूँ, बंदा इतना महंगा नेट करता है, मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी हो जाती है। फिर मैं बोलता हूँ यार अब जो होगा देखा जाएगा, दस एचपी पे ही रस कर दो। तो जैसे तैसे इन दोनों बंदों को पेलता हूं। एक बंदा खार 98 लेके मेरे दूसरे टीममेट पे स्कोप खोल के बैठा होता है और दूसरा बंदा पता नहीं नेट लूट कर रहा होता है। तो जैसे तैसे दोनों की पेटी बना दी, अपन लोग जिंदा है। और हाँ अब बढ़िया लूट मिल चुकी है, कम से कम एम फोर है मेरे पे। और यहाँ पे दो दो तीन तीन फ्लेयर चली होती है। तो करना क्या था यार, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ और मैं अकेला नहीं होता जो आया होता यार, दो तीन स्क्वाड आई होती है यहाँ पे।
उठ गया उठ गया।
लाल।
लड़ाई होगी भाई एक और स्टॉप।
Marked a location.
अब यहाँ पे हमारे भाई डीपी अट्ठाईस को पूरी जान से पटका रहे होते हैं। ठीक है, मतलब लेट रखा था शायद बंदा, पटकाया जा रहा है भैया। मैंने बोला ऐसे कैसे, और यार किस्मत बहुत ही तगड़ी थी। देखो यार ज्यादातर टाइम क्या होता है, ड्रॉप पे बंदे लेवल तीन का हेलमेट लूट लेते हैं और मेरे हेडशॉट से कद्दू कुछ नहीं होता। लेकिन इस बार मेरे ख्याल से लेवल दो का ही हेलमेट था भाई पे, तो हाँ भाई की सीधा पेटी बनाई हमने। उसके बाद देखो सीन क्या हो रहा होता है, हमारे अलावा एक और स्क्वाड पीछे से इन पे रस कर देती है, क्योंकि यार ड्रॉप की गने सबको चाहिए होती है।
दूसरे गन से।
बीट की बे एम टू फोर नाइन पटका दिया भाई। और देख नॉक कर दिया।
चल। अबे नॉक पड़ा है दूर।
चलेगा। एक एक
अब यार यहाँ पे सबसे ज्यादा दुख की बात यह होती है कि यार मैं किल तक चोरी नहीं कर पाता, है ना। तो दो स्क्वाड लड़ रही है भिड़ के, बिल्कुल मैं बोलता हूं जल्दी चलो, इससे पहले सबकी बेटी बन जाए वहां पे।
ऊपर है।
करना है। यार बहुत लेट देता हूँ अंदर है।
अंदर एक। इसी खिड़की में दो बंदे
बाहर है? जी जी।
ए डब्ल्यू
और ये टीम ना पूरी लॉबी को सुलाने के लिए बिल्कुल तैयार थी। ठीक है, इन बंदों ने मेरे ख्याल से दो प्लेयर चलाए भैया, एम टू फोर नाइन इन्हीं पे पड़ी है, ए डब्ल्यू एम इन्हीं पे पड़ी है, भाई गन की कमी नहीं थी। लेकिन देखो हम धैड़ पैड़ घुसते हैं ना, थर्ड पार्टी करते हैं, और ये लोग मेरे ख्याल से उस स्क्वाड को ठिला चुके थे जो एक और आई थी यहाँ पे। खैर जो भी हो, अपने को कम से कम तीन किल तो मिली यहाँ पे। खैर इसके बाद मैं जोन की तरफ निकलता हूं बंदे ढूंढने के लिए। और यार एक और बार आपको नशे में गाड़ी चलाने का अंजाम यहाँ पे देखने को मिलेगा। है ना, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, पीछे से हमें गाड़ी की आवाज आती है तो हम लोग यहीं पे रुक जाते हैं और देखो क्या होता है।
They fucked up man. They fucked up big time. What? Lol. मैंने तो पैर पे मारा था।
और जो भी इस गाड़ी को चला रहा होगा ना, उसे जो अभी गालियां पड़ रही होंगी वो बहुत अलग लेवल पे होंगी, बहुत अलग लेवल पे। और ये घर पे बैठे बंदे भी तब मजे ले रहे थे जब यहाँ पे मैं अपना सस्ता स्प्रे दे रहा था। अरे मैं स्प्रे दे रहा हूँ भैया, पीछे से गोलियां चल रही है, तो जैसे तैसे करके गाड़ी वालों को ठिला दिया भाई, इतना डैमेज दिया बाद में जाके ये लोग ठिले। मतलब यार एक बंदा तो पहले ही ठिल गया था, लेकिन बाकी बंदों को पहले में बहुत गोलियां लग गई मेरी। खैर जो भी हो, यहाँ पे मैं अंदर एक बंदा नॉक कर देता हूँ, हेडशॉट नहीं लगा पर बंदा ठिल गया। और ये देखो तुम्हारे भाई के सस्ते नेड, ठीक है, नेड खींचा भाई, नेड हाथ से फिसल गया। क्या ही बोलूं, मतलब यार कभी घर पे जाता है तो नेड नहीं पड़ता, जब लगता है कि घर के अंदर डाल दूंगा मैं तब यार नेड बाहर गिर जाता है।
चल चल।
रुको रुको रुको।
पीछे फाइट हो रही है उसकी।
और ये दोनों लोग भी बिल्कुल चौड़ में बैठे पड़े होते हैं यहाँ पे, है ना। और ऑल पे पता है क्या बात चल रही होती है भाई, तुम्हारा कितना प्लस हुआ, मतलब यार रैंक पुश दबा के चल रही थी इन लोगों की।
ओ बग्गी आ गई।
नहीं रहा था मैं कूद रहा था बे।
मेरा तीस।
पैसा मेरे पे बग्गी आ गई।
हाँ हाँ दिखे दिखे।
और यार अब ना मैं बंदों को डैमेज दे दे के थक चुका था, मतलब यहाँ पे भी डैमेज दिया, पीछे गाड़ी पे भी डैमेज दिया, बंदे ठिलके ही नहीं मान रहे हैं। तो मैं बोलता हूँ ऐसी की तैसी जो भी एमओ पड़ी होती है मैं उठाता हूँ और बोलता हूँ गाड़ी ले चलो यार, इन्हें गाड़ी से घुमा घुमा के पेलेंगे।
तू आगे बैठ। ओ भाई।
Enemies ahead!
और ये भाई चकमा देने में बहुत ही उस्ताद थे। ठीक है, बंदे ने दो समोक बनाए, मुझे लगा ठीक है यार देखो डैमेज बहुत दिया था, क्या पता बंदा बग्गी के पीछे लेटा हो। मैं वहाँ बेवकूफों की तरह बग्गी पे गोली चलाए जा रहा हूँ, समोक पे गोली चलाए जा रहा हूँ। बाद में पता चलता है कि यार बंदा तो पीछे पेड़ पे बैठा हुआ है। तो मैं झटाक से पीछे मुड़ता हूँ और बंदे पे एम फोर का स्प्रे दे के पेटी बना देता हूँ और निकल पड़ते हैं हम वहां से भी, है ना। बढ़िया यार, मतलब समोक करो और कहीं और पे चले जाओ ताकि मेरे जैसे बेवकूफ बंदों का और बेवकूफ बन जाए। खैर अपनी बेइज्जती बहुत हो गई, खैर आगे बढ़ते हैं। तो देखो ये जो जोन है ये कैंपरों का जोन है। अब देखो सांप ढूंढने पे मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे अपार्टमेंट में ये बड़े घरों पे जो कैंपिंग होती है ना वो अलग लेवल पे होती है। मतलब देखो अगर आप घूमते रहोगे जंगलों में यार सांप मिल जाते हैं, लेकिन ये इतने बड़े बड़े घरों पे कैंपिंग लगाई होती है बंदों ने, उन्हें ढूंढना बहुत दिक्कतदायक बात हो जाती है। खैर तीन बंदे मिल गए मुझे फिलहाल के लिए।
और एक और है
लो जोन के बाहर है।
और एक और है। नेट फेंक दिया उसने नेट फेंक दिया नेट फेंक रहा था।
और ये तीनों के तीनों बंदे अजूबे होते हैं बिल्कुल ही। एक बंदे का इंटरनेट इतना सस्ता चल रहा होता है भैया, अटक अटक के आगे बढ़ रहा होता है। दूसरा बंदा नेट करने की कोशिश करता है तो भाई की वहीं पे ठिला देता हूं मैं पेटी। और तीसरा बंदा ऊपर पे जाके मेरे ख्याल से सांप बन गया होता है, है ना। भाई ने कपड़े कुपड़े फेंक दिए थे, बिल्कुल होता है ना यार, जब भी बंदे सांप बनते ज्यादातर लोग कपड़े फेंक देते हैं। अब मुझे नहीं पता कपड़े फेंकने से सांप दिखते हैं कि नहीं, लेकिन हाँ यार बंदा नंगा था और ऊपर से भग के आ रहा था। खैर यहाँ पे तीनों की पेटी बना देता हूँ। और यार काफी दिनों बाद, काफी महीनों बाद ऐसा जोन बना है मेरे साथ। मतलब मैं बहुत मैचेस खेलता हूँ लेकिन ये वाला जोन, इस साइड को जोन बहुत ही कम बनता है। अब देखो जोन ऐसा बना है तो कैंपिंग भी दबा के ही होगी।
दिखा लो लेट यार।
अब देखो बंदा उसी घर के उसी कमरे में ठीक वहीं पे बैठा पड़ा था। मैंने नेट किया उसी घर के उसी कमरे पे, लेकिन यार बंदा नॉक नहीं हुआ, मतलब बस डैमेज दे पाया मेरा नेट, वो भी मुझे नहीं पता क्या ही गलत सीन हो गए थे जो डैमेज भी दे गया, नहीं तो यार वो भी नहीं देते मेरे नेट यार, पता नहीं क्यों, बहुत ही सस्ते नेट है यार।
पैर देखो।
अब देखो pubg में कई सारे गलत सीन भरे पड़े होते हैं ना, बग ग्लिच सब कुछ इसी गेम में, लेकिन पीक एंड फायर एक ऐसी चीज है जो म-, मतलब यार दिल खुश हो जाता है ये देख के, मतलब देखने में भी जहर लगती है बिल्कुल, सेटिस्फेक्शन पूरा मिलता है और करने में तो यार मजा ही आ जाता है बिल्कुल, है ना। मैं यहाँ पे बंदे को पीक पीक करके पेलता हूँ भाई, एक गोली नहीं चिपका पाते। मैं क्या करता हूँ, पीक करता हूँ, दो गोली चलाता हूँ वापस कवर में, बंदा गन रोकता है अपनी, मैं दोबारा पीक करता हूँ, दो गोली चलाता हूँ, एक बंदा नॉक और दूसरे बंदे को वहीं जाके पेल देते हैं। खैर यहाँ पे हम बेशर्मों की तरह भटके जा रहे हैं, ठीक है, यहाँ से वहां कूदे जा रहे हैं, छलांग लगाए जा रहे हैं भाई बिना किसी मतलब के। बंदे ढूंढने की पूरी कोशिश करते हैं, दो तीन बंदे जिंदा पड़े होते हैं, लेकिन यार मिल के नहीं देता कोई भी।
अबे इधर ही है इसमें इसके पीछे।
Enemies ahead!
ये भी जोन से जा रहा है। गया शायद। हाँ गया।
अब यार ये मैच ना pubg का एक सिंपल क्लासिक मैच कम और एक बड़ा टूर्नामेंट ज्यादा लग रहा था। मतलब भैया बंदे जोन के बाहर कैंपिंग कर रहे हैं, बाहर हिल बैटल कर रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, मेरे टीममेट को फुटी स्टेप आते हैं बंदे के, हरा भाई बोलते आ जाओ यार यहीं पे बंदा है, इसे मिलके बैंगिंग कर देते इसका, ठीक है। जब तक मैं पहुंचता हूँ पता चलता है यार भाई जोन से ही ठिल चुके हैं। मतलब यार बंदा बोलता है यार इसे किल पॉइंट नहीं दूंगा, भले ही खुद टिल जाऊं। जैसा टूर्नामेंट पे चलता रहता है यार, हील बैटल दबा के होती है, तो यहाँ पे भी वही सीन थे। और यहाँ पे यार pubg चाहता नहीं था कि मैं ज्यादा किल कर सकूं। अब देखो एक और बंदा यहीं पे कैंप करके दिखता है ना, मुझे एक हल्का सा फुटी स्टेप आता है, मैप में भी नहीं दिखता शायद वो, लेकिन सुनाई दे, देता है मेरे को। तो मुझे पता है बंदा यहाँ पे बैठा पड़ा है, वो नेट नूट खींच रहा होता है और मैं उसे अच्छा सा स्प्रे देता हूँ और उसके बाद देखो यार वो कैसे ठिलता है।
ஆமாமா பாய் கஷ்டம்.
ओ ब्रो।
Kan bukta.
तो इतना सारा, ठीक है, मुझे भी नहीं पता कितना डैमेज दिया मैंने, इतना सारा डैमेज देने के बाद बंदा कैसे ठिलता है।
अपने ही मोली से। यही होता है यार, जब आपके किस्मत में किल नहीं लिखी होती है ना, कभी-कभी आपके किस्मत में chicken नहीं लिखा होता तो आप कवर के पीछे भी टिल जाते हो। बंदा मोली मोली कर रहा होता है, मैं बोलता हूँ यार मस्त पेलूंगा इसे, मोली फेंक भी नहीं पाएगा, पेटी बना दूंगा मैं। लेकिन यार बंदा मोली फेंकता है, उसकी मोली वहीं पे गिर जाती है और भाई अपनी ही मोली से ठिल जाते हैं, किल नहीं मिलती तुम्हारे भाई को। खैर यहाँ पे मैं हील बैटल के लिए तैयार हो जाता हूँ, क्योंकि यार कैंपिंग लेवल देख रहे हो आप, मतलब बंदे कैंप करके बैठे हैं, कोई बंदा अपनी मोली से ठिल रहा है, कोई बंदा जोन से ठिल रहा है। अब देखो आखिरी बंदा क्या करना चाहे किसे पता, लेकिन वो मिल जाता है हमें आखिरकार।
ये रहा लाल। कोने में बैठा हुआ है। अबे यार लाल क्या फनी है ये। ये रहा। रुको रुको। अबे यार।
ये बंदा हमसे कहीं ज्यादा आगे है, ठीक है, ये बंदा अलग लेवल का बंदा है। मतलब बंदे ने टेबल कुर्सी लगा ली थी हिल बैटल करने के लिए। देखो कैंपिंग कैसे होती है, कोई बंदा कहीं कोने में बैठा होता है ना, कहीं कोने में लेटा होता है, कोई बंदे सांप बनते तो कुछ होता है, लेकिन ये भाई टेबल कुर्सी के ऊपर बैठे थे और तैयार थे बिल्कुल हिल बैटल करने के लिए। मतलब इस बंदे को ढूंढने में इतना टाइम लग गया था हमें कि यार क्या ही बताऊं मैं, मुझे हील इकट्ठा करनी पड़ी थी अपने टीममेट से, क्योंकि यार मुझे लग रहा था भैया ये मैच तो हील बैटल में ही जाएगा, और जहां तक मुझे पता है हील बैटल और मेरी यार जमती नहीं है बिल्कुल भी, हील मेरे कैंसिल हो जाते हैं। लेकिन आखिरकार ये बंदा मिलता है भाई, टेबल कुर्सी लगा के बैठे होते हील बैटल के लिए, लेकिन हम यार पेल ही देते हैं भाई को। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते इन सारे गलत सीन के लिए और ये अलग लेवल कैंपर, ठीक है, मतलब यार टेबल कुर्सी वाले कैंपर आपको बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, मेरे ख्याल से मुझे पहली बार देखने को मिला ये जिंदगी में। तो हाँ यार लाइक पेल देना, बिल्कुल नीला टैप कर दो इस ब्लू जोन की तरह। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन से भरे पड़े pubg दो mobile gameplay वीडियो में। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, कल मिलते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए, बाय बाय।